Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So first of all, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे और अपनी English Speaking की प्रैक्टिस बिल्कुल अच्छे से ज़ोरों शोरों पे आपकी चल रही होगी, क्योंकि आपको प्रैक्टिस तो करनी ही करनी है। ट्राई कीजिएगा कि आप जितना ज़्यादा English के साथ टच में रह सकते हो ना, उतना ज़्यादा टच में रहना। जितनी आप, अगर आप प्रैक्टिस सेशन अटेंड करते हो, प्रैक्टिस सेशन अटेंड करना, आपको जहाँ से भी जिस भी चीज़ से जो भी नॉलेज मिल सकती है सुनने की कोशिश करना, जहाँ से भी English, जहाँ से भी आप सुन सकते हो, कोई वीडियो देख सकते हो, कोई आप मूवी देख सकते हो, न्यूज़ सुन सकते हो। लिसनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब तक वो चीज़ें आपके दिमाग में जाएंगी नहीं बार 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 बार, तब तक वो दिमाग से रिकॉल भी वापस नहीं होंगी, समझे? और ट्राई कीजिएगा, आपको जहाँ पर भी जो कुछ भी मिलता है ना, उसको English में बोलने की कोशिश कीजिएगा। हो सकता है बेशक आप गलत बोलें, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, शुरुआत कीजिएगा, क्योंकि जब तक आप शुरुआत नहीं करोगे ना, तब तक आपको उसमें कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। और English बोलना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप सीखने के बाद ये बोलोगे कि यार English तो इतनी आसान है। सिर्फ थोड़ा सा कॉन्फिडेंस चाहिए और वो कॉन्फिडेंस आपका धीरे धीरे डेवलप हो जाएगा, बस आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। सो आज की है हमारी English Speaking की दूसरी क्लास। ये जो हम Basic से कोर्स कर रहे हैं, आज उसकी दूसरी क्लास है। पहले एक क्लास हो चुकी है, अगर आपने वो पहले वाली क्लास नहीं देखी तो आप पहले वो पहले वाली क्लास भी देख लीजिएगा। आप डायरेक्ट पहले ये वाली देख सकते हैं, लेकिन वो भी देखिएगा तो इसके बाद देख लेना, तो क्या होगा, आपकी थोड़ी फाउंडेशन अच्छी हो जाएगी। तो चलिए बिना देरी किए हम शुरुआत करते हैं। ये सब तो आई थिंक हमने पहले क्लास में कर लिया था ना, हाँ ये सब तो हम कर चुके हैं। तो जिन्होंने पहली क्लास नहीं की वो ये सब ही करवाया था पहले क्लास में, तो जाकर ज़रूर कीजिएगा। और ये मैंने आप सबको होमवर्क दिया था, लेकिन यार आप कर क्या रहे हो? आपने क्लास देखी, ठीक है, आपने सीखा, लेकिन आपने होमवर्क का आंसर तो किया ही नहीं। सिर्फ एक बच्चे ने होमवर्क के आंसर का कमेंट किया, सिर्फ एक बच्चे ने। एटलीस्ट यार कमेंट तो करो कि हाँ आपने क्लास की है, आपने होमवर्क क्वेश्चन कंप्लीट किया है। मतलब क्या आपने होमवर्क क्वेश्चन तक आप पहुँचे ही नहीं, आपने कंप्लीट क्लास ही नहीं की? होमवर्क क्वेश्चन का आंसर तो दो। तो जिन्होंने कल नहीं दिया वो आज दे देना, ये वाले दो क्वेश्चन का आंसर आज वाले में दे देना, क्योंकि पहले वाले में तो दिया ही नहीं आपने, सिर्फ एक बच्चे ने दिया। और उसको देख के मेरे को बड़ी खुशी हुई कि हाँ एक बच्चे ने कंप्लीट क्लास देखी है और उसने आंसर भी ठीक दिया, गलत भी नहीं दिया, उसने बिल्कुल ठीक आंसर दिया। तो आज की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आज हम क्या करने वाले हैं कि English Speaking से पहले थोड़ा सा मैं आपको कुछ थोड़ा सा बताना चाहती हूँ कि good morning, good afternoon, good evening कब बोलते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है इन्हीं में कन्फ्यूजन होती है। कई बार क्या होता है, बंदा किसी को रात को मिला और हेलो हाई करके बोल रहा है गुड नाइट, तो वो थोड़ा बैड इंप्रेशन हो जाता है। तो मैं नहीं चाहती कि, क्योंकि ये बिल्कुल ही Basic है तो ये आपको पता होना चाहिए। आई थिंक बहुत सारे लोगों को तो आप में से पता ही होगा, लेकिन जिनको नहीं भी पता वो आज जान लीजिए। सबसे पहले आता है गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग क्या होता है कि जब हम किसी से सुबह सुबह मिलते हैं, मान लीजिए जैसे सनराइज़ हुआ, सनराइज से लेके ट्वेल्व पी एम तक, दोपहर के बारह बजे तक अगर हम किसी से मिलते हैं तो हम उसको क्या बोलेंगे? गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। जैसे अब मैं आपसे क्लास कर रही हूँ, मान लीजिए कि ये क्लास बारह बजे, अभी जैसे मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, अभी तो गुड मॉर्निंग का टाइम ही है, तो मैं अभी क्या बोलूँगी? गुड मॉर्निंग। तो फिर उसके बाद क्या आता है? गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून आता है बारह, दोपहर के बारह बजे के बाद शाम को चार से पाँच बजे तक, शाम के चार से पाँच बजे तक आप गुड आफ्टरनून बोल सकते हैं। नून होती है दोपहर, आफ्टरनून मतलब दोपहर के बाद, बारह बजे दोपहर के बाद से आप शाम के चार पाँच बजे तक आप किसी से भी मिलते हैं तो आप उसको गुड आफ्टरनून बोल सकते हैं। जैसे आप बोल सकते हैं हेलो गुड आफ्टरनून। उसके बाद आता है गुड इवनिंग। गुड इवनिंग आप बोल सकते हैं शाम के टाइम पे गुड इवनिंग आप, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इसको सिर्फ शाम को ही बोलेंगे, इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट है, आप ध्यान लीजिएगा। इसको आप बोलेंगे शाम के चार या पाँच बजे से शुरू हो जाता है, चार बजे बोल सकते हैं, पाँच बजे बोल सकते हैं, उसके बाद छः सात बजे तक कभी भी बोल सकते हैं। और इसको आप बोल सकते हैं रात को बारह बजे तक, रात के बारह बजे तक आप इसको बोल सकते हैं गुड इवनिंग। मान लीजिए आप रात को आठ बजे नौ बजे किसी से मिले, मिले हो, आप किसी से बात करने लगे हो, फ़ोन पे बात कर रहे हो या फिर डायरेक्ट बात कर रहे हो, तो आप उनको जाते ही क्या बोलोगे? आप उनको जाते ही गुड नाइट नहीं बोलोगे, आप उनको जाते ही गुड इवनिंग बोलोगे। क्योंकि ये जो तीन सेंटेंस हैं, good morning, good afternoon, good evening, ये होती हैं ग्रीटिंग्स। ग्रीटिंग्स मतलब जैसे ही आप किसी से मिले आपने उसको ग्रीट किया, समझे? तो ये होती है ग्रीटिंग्स। लेकिन जो गुड नाइट आती है वो ग्रीटिंग नहीं है। आप किसी को जाते ही मिलते ही गुड नाइट नहीं बोल सकते। गुड नाइट आप कब बोलोगे? गुड नाइट आप तब बोलोगे जब आप किसी से दूर जा रहे हो, जब आप दूर जा रहे हो। मान लीजिए आप किसी से मिले, आप मिलते ही क्या बोला आपने? गुड इवनिंग। आपने बात की, पाँच सात मिनट बात हुई, दस मिनट बात हुई, उसके बाद क्या हो रहा है कि आप बात ख़त्म करके आप बोलो कि चलो ठीक है कल मिलते हैं, तो उस टाइम आप क्या बोल सकते हो? गुड नाइट जाते टाइम। लेकिन ये भी है कि वो रात का टाइम होना चाहिए। रात का टाइम गुड नाइट कब तक बोल सकते हो आप? आप शाम के छः बजे सात बजे से शुरू करके और बारह बजे तक रात के आप बोल सकते हो क्या? गुड नाइट। आप रात के बारह बजे तक गुड नाइट बोल सकते हो। लेकिन याद रखना कि ये तभी बोलोगे जब आप किसी से बात करके ख़त्म करके आप वापस जा रहे हो। जब आप बात शुरू कर रहे हो, किसी से बोलना शुरू कर रहे हो, तब नहीं बोलोगे। मान लीजिए आप किसी से मोबाइल पे फ़ोन पे बात कर रहे हो, आपने रात को आठ बजे किसी को कॉल किया, तो आप क्या बोलोगे? हेलो गुड इवनिंग। आपने मान लीजिए बात की, आधा घंटा आपने बात की, साढ़े आठ हो गए, अब फ़ोन कट करना है तब आप बोलोगे okay good night. Okay, I think आपको समझ में आ गया होगा।
अब आता है कि गुड नाइट तो हमने बोल दिया, लेकिन अगर टाइम कितना हो चुका है, बारह रात के बारह बजे से सुबह तक हो चुका है टाइम, मॉर्निंग हो चुकी है, सुबह के रात के बारह बजे से मॉर्निंग हो चुकी है। अब अगर रात के बारह बजे के बाद आप कुछ बोलना चाहते हो तो अब गुड नाइट तो नहीं बोल सकते क्योंकि अब तो सुबह हो गई है। तो और आप डायरेक्ट गुड मॉर्निंग भी नहीं बोल सकते क्योंकि गुड मॉर्निंग तो आते टाइम बोला जाता है, ग्रीटिंग्स है। अगर आप वापस जा रहे हो बारह बजे के बाद तो फिर आप क्या बोलोगे? आप डायरेक्ट बोल सकते हो बाय। क्या बोल सकते हो? Bye. Have a great day, आपका दिन शुभ हो, मतलब जो अभी आने वाला दिन बचा हो वो। Have a great time, have a great time, आपका समय अच्छा हो। लेकिन और ये जो तीनों चीज़ें हैं ना, ये ऐसा नहीं है कि आप बारह बजे से सुबह तक बोल सकते हो, आप इनको दिन में किसी भी टाइम यूज़ कर सकते हो। लेकिन जब आप क्या बात ख़त्म करके जा रहे हो तब आप इन सब चीज़ों को किसी भी टाइम यूज़ कर सकते हो। अब आता है हैव अ सेफ फ्लाइट। मान लीजिए आप किसी दोस्त को एयरपोर्ट पे छोड़ने गए या फिर वैसे भी आपने फ़ोन पे बात की कि वो फ़्लाइट से कहीं जा रहा है, तो आप उसको क्या बोलोगे? हैव अ सेफ फ्लाइट, आपकी यात्रा फ़्लाइट अच्छी हो। Have a safe journey, have a safe journey मतलब आपकी यात्रा शुभ हो। तो उसके लिए किसके लिए होता है? ये तो था ऊपर वाला तो फ़्लाइट के लिए, लेकिन ये है कि आपको कोई दोस्त है या कुछ है, वो क्या कर रहा है कार से या फिर टैक्सी से, वो फ़्लाइट से नहीं जा रहा, कार से, टैक्सी से, बाइक से, ऐसे किसी चीज़ से जा रहा है, तो आप बोलोगे हैव अ सेफ जर्नी। और अगर फ़्लाइट से जा रहा है तो have a safe flight. I think अब आपको ये सब क्लियर हो गया होगा। आगे से आप जब भी बोलोगे तो आप इनमें कोई मिस्टेक नहीं करोगे क्योंकि ये बिल्कुल ही बेसिक है। तो ये सब ना आपके लिए बहुत ज़रूरी था। तो अब हम शुरू करते हैं अपनी बेसिक स्ट्रक्चर वाली क्लास। तो सबसे पहले क्या होता है, आप अगर हम किसी दूसरे बंदे से बात कर रहे हैं, जैसे मैं आपसे कर रही हूँ, तो मैं आपको क्या बोलूँगी, आप बोलते हैं हिंदी में तो उसको क्या बोलेंगे, यू, यू. जैसे आप स्टूडेंट हो तो हो को क्या बोलते हैं, आर, आर, यू आर. तो जैसे आपके बीच में डैश के यहाँ पे आपने जो कुछ भी बोलना है वो आप बोलिए, तो उसके लिए क्या करना है आपने, you are dash, you are dash. जैसे बोलना है कि आप इंटेलिजेंट हो तो क्या बोलोगे, you are intelligent, you are intelligent, you are beautiful, you are beautiful. और अगर वेरी ब्यूटीफुल बोलना हो तो, तो क्या बोलते हैं कमेंट में लिखिएगा, क्योंकि मैंने कल वाली क्लास में ही बताया था कि वेरी ब्यूटीफुल को अगर एक वर्ड में लिखना हो तो क्या लिखोगे, you are cute, you are cute, you are a liar, you are a liar. Liar होता है झूठ बोलने वाला, क्या आप तो झूठे हो, आप तो झूठ बोलते हो। क्यूट बोला कि आप क्यूट हो, लेकिन अगर बोलना हो कि वेरी क्यूट, तो वेरी क्यूट को क्या बोलेंगे, अगर एक शब्द बोलना हो कि वेरी क्यूट तो बोलेंगे adorable, adorable, you are adorable. इसका मतलब है कि आप बहुत ज़्यादा क्यूट हो।
अब हम शुरू करते हैं दूसरे वाले। तो अब हम होते हैं हम, मतलब एक से ज़्यादा हम इकट्ठे कई हैं, एक से ज़्यादा है, दो भी हो सकते हैं, लेकिन उसमें आप खुद भी शामिल होने चाहिए, जो बोल रहा है वो खुद भी उसके अंदर शामिल हो, तो उसको क्या बोलते हैं? वी, डब्ल्यू ई वी। हम हैं, हैं को क्या बोलेंगे? आर। जैसे हम खालिस्तान हैं, हम हेल्दी हैं, हम स्टूडेंट हैं, हम टीचर हैं, तो उसको क्या बोलेंगे? We are dash, we are healthy, we are students. तो फिर अब क्या बोलेंगे? वी आर हंग्री, हम भूखे हैं। हंग्री क्या होता है? भूखा। वी आर एट होम, हम घर पर हैं। वी आर हेल्दी, हम हेल्दी हैं। वी आर ऑनलाइन, हम ऑनलाइन हैं। अब जैसे आप ये क्लास देख रहे हो तो आप इंटरनेट के थ्रू ही देख रहे हो ना, तो आप इस टाइम क्या हो? Online. We are online. Okay, I hope कि आपको ये सब चीज़ें समझ में आ गई हो। अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपका पक्का रिप्लाई करूँगी और आने वाले सेशन में मैं उसको क्लियर करने की बिल्कुल कोशिश करूँगी। आगे आता है दे, वे। अगर हम किसी और के बारे में बात कर रहे हैं, वो एक से ज़्यादा हैं, तो उसको क्या बोलेंगे? दे हैं, आर। जैसे मान लीजिए आप हो, आप अपने दोस्तों के बारे में बात कर रहे हो, लेकिन वो इस टाइम आपके पास नहीं है, आप उन किसी और के बारे में बात कर रहे हो, वो साइड में खड़े हो सकते हैं, फिर आप उनके बारे में इमेजिनेशन से भी सोच के बात कर सकते हो, तो आप उनको क्या बोलेंगे? वे। तो उनको क्या बोलते हैं? दे। हैं तो वो क्या है? एक से ज़्यादा हैं, तो उनको क्या बोलेंगे? आर। आर, वे हैं। क्या है? दे आर. यहाँ पे आप जो भी बोलना चाहते हो वो लगा सकते हो। They are. They are on the roof. Roof क्या होती है? छत। छत, वे छत पर हैं। They are on the roof. On का मतलब होता है ऊपर, के छत के ऊपर हैं। They are very poor. They are very poor मतलब वो बहुत गरीब हैं। दे आर स्टडिंग, वे स्टडी कर रहे हैं। दे आर नॉट क्रिमिनल्स, वे अपराधी नहीं हैं। They are not criminals. Criminal क्या होता है? अपराधी। They are not criminals. So I think आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। सबसे पहले मैं आपको अब ये बात बोलना चाहती हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा, इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिसको English सीखनी है उसको शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी English सीख सके, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने में, लाइक करने में, शेयर करने में कोई पैसा नहीं लगता। अगर आप शेयर नहीं भी कर सकते किसी को, ठीक है मत कीजिए, लेकिन लाइक और सब्सक्राइब तो बिल्कुल ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ये तो आपको ही करना है। शेयर तो चलो ठीक है किसी और को करना, आप नहीं करना चाहते तो मत करो, लेकिन लाइक और सब्सक्राइब तो कर सकते हो ना एटलीस्ट। यही तो मांग रही हूँ ना, कुछ और तो नहीं ना, तो प्लीज़ कीजिएगा।
तो अब आती है हमारी नेक्स्ट स्ट्रक्चर, ये होती है यह या ये, यह या ये। जहाँ पे आपको यह बोलना हो तो आप क्या बोल सकते हो, इट, इट है, जिसके साथ क्या है, है का क्या बोलेंगे, इज, यह डैश है, इट इज डैश। जैसे आपके पास मोबाइल है तो ये क्या है, it is a mobile, it is a mobile. It is my book, यह मेरी बुक है, it is my book. It is not my pen, यह पेन मेरा नहीं है, it is not my pen. It is four o'clock, चार बज गए हैं। अब इसमें क्या है, इसमें यह नहीं है, लेकिन इसमें आपने बोला चार बज गए हैं, लेकिन इसमें कोई सब्जेक्ट नहीं है ना, तो ये क्या है, डायरेक्ट है कि चार बज गए, पाँच बज गए, तो इस सेंटेंस कैसे बनेगा। तो अगर ऐसे सेंटेंसेस तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, इसको हम इट लगा के यूज कर सकते हैं। जैसे बारिश हो रही है तो उसमें कोई सब्जेक्ट नहीं होता कि हमने किस चीज़ के बारे में बात की, तो क्या बारिश हो रही है तो it is raining, it is raining. It is table, यह टेबल है, मतलब मेज़ है, यह मेज़ है। तो आपने एक चीज़ नोटिस की, आई थिंक, आई थिंक आप सबने एक चीज़ नोटिस की होगी कि जो कल हमने किया था, हमने किया था ही, शी का, और आज हमने किया इट का। इन सब के सामने लगाया हमने इज, लेकिन हमने किया वी, हमने किया दे, तो इन सब के सामने हमने क्या लगाया, इनके साथ लगाया हमने आर। क्यों? क्योंकि ही एक पर्सन की बात हुई है, शी वो भी एक पर्सन की बात हुई है, और इट उसमें भी एक चीज़ की बात हुई है, तो उसके लिए एक चीज़ के लिए हम क्या लगाते हैं, एक चीज़ को बोलते हैं सिंगुलर, उसमें लगा हमने इज। लेकिन वी जब हमने यूज किया उसमें हमने एक से ज़्यादा लगाया कि हम एक से ज़्यादा हैं। जब हमने दे की बात की तब भी हमने एक से ज़्यादा लगाया। और साथ में इसमें हमने बात की यू। यू में ऐसा होता है कि English में अगर सामने वाला एक पर्सन है उसको भी यू बोलेंगे, दो हैं यू में दो या तीन हो सकते हैं, उनको भी हम यू ही बोलते हैं। और सामने वाले को हम रिस्पेक्ट दे के बात करते हैं, अपने से बड़ा मान के, तो हम खुद के लिए इज लगाते हैं, लेकिन सामने वाला हमसे बड़ा है उसको रिस्पेक्ट देने के लिए हम उसके साथ आर ही लगेगा, यू के साथ हमेशा आर लगेगा। और वी और दे के साथ तो आर इसलिए लगेगा क्योंकि वो एक से ज़्यादा हैं, वो प्लूरल हो गई, प्लूरल के साथ आर लगता है, सिंगुलर के साथ इज लगता है। तो आगे से आप इनमें मिस्टेक मत कीजिएगा कि पता चले आप वी के साथ इज लगा दे, दे के साथ इज लगा दे, ऐसा मत कीजिएगा। वी के साथ आर लगेगा, we are, they are, you are, he is, she is, it is. I think आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी।
तो अब हम करते हैं थोड़ी सी प्रैक्टिस, थोड़ी सी प्रैक्टिस एक्सरसाइज कीजिएगा। आप ट्राई कीजिएगा कि जैसे जैसे मैं ये बोल रही हूँ आप इनको खुद भी बनाने की, कन्वर्ट करने की कोशिश कीजिएगा। ये क्या है? ही इज़ वरिड। इसको हिंदी में क्या बोलेंगे? ही इज़ वरिड, वह चिंतित है, वह चिंतित है। वरिड क्या होता है? चिंतित होना, परेशान होना, या फिर परेशान भी बोलना है तो आप उसके लिए भी वर्ड यूज कर सकते हो, वह परेशान है। It is raining, it is raining मतलब बारिश हो रही है, बारिश हो रही है। They are in the bus, वे बस में हैं। दे लगाया एक से ज़्यादा के लिए, अब दे के साथ क्या लगता है? आर, दे आर तो बन गया। अब हमें कहना है कि वो बस में हैं, तो बोलेंगे in the bus, in the bus. He is in the office, वह ऑफिस में है, वह है मतलब ही इज ऑफिस में है, in the office, in the office, he is in the office. She is my best friend, वह मेरी सबसे अच्छी दोस्त है। शी इज, वह है, she is my best friend, my best friend. I am single, मैं सिंगल हूँ। तो आई, मैं, मैं का आई, हूँ का एम, आई के साथ हमेशा एम लगता है, इसके साथ इज और आर नहीं लगता, आई के साथ हमेशा एम लगता है, I am. उसके आगे क्या लिखेंगे? सिंगल बोलना है सिंगल लिखो, I am engage बोलना है इंगेज लिखो, मैरिड बोलना है मैरिड लिखो, आप जो भी बोलना चाहते हैं। कमिटेड बोलना है कमिटेड लिखो, जो भी लिखना आप लिखो। I am single. You are a nice person, आप एक अच्छे इंसान हो, आप एक अच्छे इंसान हो। आपके लिए यू हो, आर, यू आर, एक अच्छे इंसान, a nice person, a nice person. Nice होता है अच्छा और पर्सन होता है इंसान। इट इज़ सैटरडे नाइट, यह क्या है? सैटरडे नाइट है, यह है it is Saturday night. It is my chair, यह मेरी कुर्सी है। अब सारा झगड़ा आजकल तो क्या होता है, कुर्सी के लिए ही होता है, तो ये क्या है? यह मेरी कुर्सी है। It is my chair. You are my enemy, तुम मेरे दुश्मन हो। वैसे कोशिश करना कि ये बात किसी को मत बोलना, क्योंकि हर किसी के साथ दोस्ती बना के रखो, किसी के साथ भी दुश्मनी मत करो। लेकिन फिर भी अगर सीखना तो चाहिए हर चीज़, तो क्या है, यू आर, तुम हो मेरे दुश्मन, आप हो मेरे दुश्मन। दे आर रिच पीपल, वे अमीर लोग हैं, वे हैं दे आर रिच पीपल, अमीर लोग। रिच क्या होता है? अमीर, और पीपल क्या होते हैं? लोग। They are rich people. So I think आपको ये सब चीज़ें समझ में आ गई होंगी। आपको क्लास कैसी लगी उसके लिए आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
और आज के लिए हम इतना ही करते हैं। तो आगे आने वाली क्लासेस में हम और इम्प्रूव करेंगे और हम, मैं कोशिश करूँगी कि आने वाली नेक्स्ट क्लास मैं उन पे ले लूँ कि किस सिचुएशन में आपको क्या क्या बोलना है। मतलब थोड़ा सा दो चार सेंटेंसेज या कुछ ऐसा दस बीस सेंटेंसेज ले लेंगे और उसके आगे फाउंडेशन उसी में साथ कर देंगे। थोड़ा सा पहले दस मिनट हम टाइमिंग पे, किस टाइम पे क्या बोलना है, ऐसे जैसे आज हमने गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग का लिया, ऐसे ही हम थोड़ा सा और अच्छे मैनर्स वाली ले लेंगे और उसके बाद जो ये फाउंडेशन की चली हुई है वो साथ में ही कर देंगे, ताकि आपके साथ साथ में आप सीखते भी रहो, प्रैक्टिस भी करते रहो। और कल मैंने एक और इसमें वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने डेली यूज़ के सेंटेंसेस की अपलोड की थी, तो आप ट्राई कीजिएगा कि आप वो वीडियो भी साथ साथ में देखो, क्योंकि उससे साथ साथ में क्या होगा कि आपको डेली यूज़ के सेंटेंसेस साथ साथ में पता चलते रहेंगे, वो आपके दिमाग में फिट होते रहेंगे और आप जैसे बोलने की कोशिश करोगे ना तो वो साथ साथ में आप उनको बोल भी सकते हो, तो वो उससे वो आपका प्रैक्टिस हो जाएगी साथ साथ में ही अच्छी वाली, तो वो भी देखना, उससे क्या होगा आपको इम्प्रूवमेंट बहुत मिलेगी। आप ट्राई करिएगा। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हाँ, आपको कोई कमी लगी है, आपका कोई सजेशन है तो आप कमेंट में बिल्कुल बेझिझक लिख सकते हैं। आप कमेंट में लिखिएगा, आपको कोई हेल्प चाहिए, आपको कुछ और एक्स्ट्रा चाहिए, हाँ कि मुझे ये चीज़ें नहीं चाहिए, मुझे ये चीज़ें चाहिए, आपको कुछ एक्स्ट्रा चाहिए, वो भी आपके लिए अपलोड हो जाएगा। आप बस आप कमेंट में लिख दीजिएगा, वो बात मुझ तक पहुंचनी चाहिए कि आपको क्या चाहिए, तो मैं आपको वो प्रोवाइड करवा दूँगी। तो आज के लिए धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then take care, bye bye.